नमस्कार, आप देख रहे हैं next nine awaz, मैं हूं आपके साथ सिराज। बिहार को लेकर बीजेपी एनडीए में शामिल दलों के बीच सीट बंटवारे को लेकर अभी तक आम सहमति नहीं बन पाई है। इस बीच चिराग पासवान की पार्टी लोजपा यानी रामविलास ने राज्य की ग्यारह लोकसभा सीटों के लिए प्रभारियों का ऐलान कर बीजेपी की परेशानियों को बढ़ा दिया है। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास ने हाजीपुर, जमुई, खगड़िया, समस्तीपुर, वैशाली, नवादा, गोपालगंज, सीतामढ़ी, वाल्मीकि नगर, जहानाबाद और बेगूसराय में प्रभारियों की नियुक्ति कर दी है। इस कदम को चिराग पासवान की ओर से बीजेपी को यह संदेश माना जा रहा है कि वह इन ग्यारह सीटों पर अपने प्रत्याशियों को उतारना चाहते हैं। अरविंद कुमार सिंह हाजीपुर, अमरनाथ सिंह जमुई, सुरेश भगत खगड़िया, मिथिलेश निषाद समस्तीपुर, राकेश कुमार सिंह वैशाली, अभय कुमार सिंह नवादा, परशुराम पासवान गोपालगंज, शहनवाज अहमद कैफी सीतामढ़ी, सुरेंद्र विवेक वाल्मीकि नगर, इंदु कश्यप बेगूसराय और रामाश्रय शर्मा जहानाबाद के प्रभारी नियुक्त किए गए हैं। बताते चले कि पासवान फिलहाल खुद जमुई से सांसद है। उन्होंने हाजीपुर सीट पर प्रभारी की नियुक्ति कर अपना दावा ठोक दिया है। बता दें कि उनके चाचा पशुपति पारस यहां से सांसद है। रामविलास पासवान के निधन के बाद पार्टी में टूट पड़ गई। पशुपति पारस राष्ट्रीय लोजपा और चिराग लोजपा रामविलास नाम से अलग अलग पार्टियों का प्रतिनिधित्व करते हैं। नवादा से चंदन सिंह, खगड़िया से महबूब अली कैसर, वैशाली से वीणा देवी, समस्तीपुर से प्रिंस राज राष्ट्रीय लोकदल जनशक्ति पार्टी के सांसद हैं। बाकी की सीटों पर चिराग पासवान की पार्टी ने नया दावा ठोका है। सीट बंटवारे से पहले ही इन सीटों पर प्रभारियों की नियुक्ति का कारण पूछे जाने पर चिराग की पार्टी के सूत्रों ने जो है मीडिया से बातचीत की और कहा कि ये सीटें हमारी प्राथमिकता में शामिल है और इसमें सीट बंटवारे में जो भी सीटें मिलेगी उन पर पार्टी चुनाव लड़ने को तैयार है। साल दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में बिहार में एनडीए में तीन पार्टियां शामिल थी, बीजेपी, जेडीयू और एलजेपी। जेडीयू और बीजेपी ने सत्रह सत्रह सीटों पर चुनाव लड़ा था, जबकि एलजेपी के खाते में छह सीटें गई थी। फिलहाल इस बार जो है बिहार में एनडीए में कुल छह दल शामिल हैं, बीजेपी, जेडीयू, लोजपा, चिराग पासवान की और राष्ट्रीय लोजपा पशुपति पारस की और हम सेकुलर माझी यानी माझी की जो है। और बताते चलें कि राष्ट्रीय लोक जनता दल उपेंद्र कुशवाहा। ऐसे में सीट शेयरिंग का फॉर्मूला पिछली बार से अलग होने की उम्मीद है। ऐसे में बीजेपी के सामने सभी सहयोगियों को संतुष्ट करने की चुनौती है। देखने वाली बात होगी कि क्या बीजेपी अपनी और जेडीयू की सीटों में कटौती कर अन्य एनडीए सहयोगियों को समायोजित करती है और क्या जेडीयू सत्रह से कम सीटों पर चुनाव लड़ने के लिए तैयार होती भी है या फिर नहीं। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next nine awaz के साथ।